दूहजार साथ के बाद में बागवन का पूल धौस्त हो गया उस समय से आज तक ये पूल का निर्मान नहीं हुआ है जिसका नतिजा ये हुआ कि इस तीन मौसुम बच्चे के जान जुबने से चला गया जिसका नाम मिम्य परकार है एक संजय सदा का पूत्र डूब गया दूसरा स्री राम बर्मा का पूत्री करीब उम्र करीब 10 से 15 बरस की थी वो भी डूब गई और तिसरा नरेश सदा का पूत्र तीनों मौसुम का जान डूबने से चला गया अगर पूल रहता तो इस तरह की घटनों नहीं होती आगनबारी केंद्र भी उसी पार्मा है हमारे मुख्या जी का भी घर उसी पार में है जहां तक बच्चे आगनबारी केंद्र पर जाने से डरते हैं क्योंकि पौनी है और पौनी में बच्चा डूब चुका है पहले से और इस कारण से उस पार केंद्र पर बच्चा आगनबारी केंद्र पर नहीं जा रहा है नतिजा इस महादलित परिवार का हो रहा है, मुपकुपवसन से बच्चे पेरित हैं। बागबन का आधार आजस्वगराम उस पार परता है। लगभग सो एकर जमीन से अधिक लोगों का खेती वारी उस पार ही होता है। और पूल टूटने से आधे खेती हो पाता है कारण तीन मेना कंटिल्यू पान ही लाता था। इस पंचायत के मुख्यापती होने के नाते मैं इस पूल के संबंद में दो बार मुखमंत्री से भी बात की थी। अगर पूल बन जाती है तो नावकोठी परखंड और जो है सबकरी परखंड और बेगुसरा डिस्टीट के दूरी है बहुत ही कम पर जाती। मैं चाहती हूँ कि जल्द सजल्द यहां का पूल बनना चाहिए और इसके लिए आभी मेरा मदद कर सकते हैं। बेगुसरा जिला पताधी का डिस्टीट सीमातिरी पार्टी का मुवाइल नम्मार है। चराणबे एक तीस, एक आसी, पाच हजार पे कोल करके उन पे दवाव बनावे और जल्द से जल्द बागवन पंचैत के बागवन गाव में पूल का निर्मान किया जाए। में इंडु जिला बेगुसरा बिहार जे इंडिया अनुट के दूँए।